सब्सक्राइब करें इस चैनल को और इस घंटे को दबा दें कि आने वाला वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
हेलो गाइस तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं डाबर च्यवनप्राश के बारे में, जो मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं आपका डाबर च्यवनप्राश है। इसके खाने के तरीके के बारे में बात करेंगे। बहुत से लोगों के खाते हैं च्यवनप्राश, लेकिन इसके खाने के तरीके को पता नहीं होता है, इसलिए इसको फ़ायदे कम और नुकसान ज़्यादा देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे इसके खाने के तरीके के बारे में और उपयोग करने के तरीके के बारे में, इसे किस प्रकार उपयोग करवाई जाती है, सेवन विधि और मात्रा इसका क्या है। सही मात्रा में च्यवनप्राश का उपयोग करने से कई बीमारियों में भी फ़ायदेमंद देखा गया है। आपका च्यवनप्राश जैसे खांसी, श्वास रोगों में भी काफ़ी फ़ायदेमंद च्यवनप्राश को मानी जाती है। तो इस वीडियो में हम पूरे विस्तार से जानने वाले हैं च्यवनप्राश के बारे में, इसका उपयोग के बारे में, इसमें कौन कौन से जड़ी बूटी को मिलाकर बनाई जाती है। तो च्यवनप्राश से चौवन प्रकार के जड़ी बूटियों को डाली जाती है। तो इस वीडियो में हम पूरे विस्तार से जानने वाले हैं च्यवनप्राश के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर हमारा वीडियो आप लोग आज पहली बार देख रहे हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बिना देर के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ये देख रहे हैं दोस्तों, जो मेरे पास च्यवनप्राश आपका डाबर कंपनी का है, एक केजी का मेरे पास जो च्यवनप्राश है, एक केजी का च्यवनप्राश है। ऐसे हर कंपनी इस च्यवनप्राश को बनाते हैं, जैसे आपका डाबर, बैद्यनाथ, पतंजलि आदि कंपनियां जो है जो च्यवनप्राश को बनाते हैं। किसी भी प्रकार की कंपनी के आप लेके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो मेरे पास है अभी आपका डाबर च्यवनप्राश है, डाबर कंपनी का है। तो आइए हम जानते हैं कि डाबर कंपनी में कौन कौन सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी को डाली जाती है। तो, तो दोस्तों इस च्यवनप्राश को चौवन प्रकार के जड़ी बूटियों को मिलाकर बनाई जाती है, तो इसलिए रखा गया इसका नाम च्यवनप्राश, जो चौवन प्रकार के जड़ी बूटी को डाली जाती है। पहला जो इसमें डाला गया आपका बेल की छाल डाला गया, आपका आंवला डाला गया है, मुनक्का डाला गया है, जीवंती डाला गया है, गिलोय डाला गया है, बड़े हरे डाला गया आपका, बहेड़ा डाला गया है, बीजवन डाला गया आपका, नगर मोथा डाला गया है, बिदरी कन डाला गया है आपका, पूर्णिमा डाला गया है, सतावरी डाला गया आपका, इलायची डाला गया है, कमल का फूल डाला गया है आपका, बिदरी कन डाला गया है, कोकुली डाला गया आपका, अश्वगंधा डाला गया है। बहुत सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को मिलाकर, रस भस्म को मिलाकर च्यवनप्राश को तैयार किया जाता है, जो बना बनाया भी किसी भी मेडिकल स्टोर में या किसी भी दुकान में आपको बहुत आसानी से देखने को मिलेगा। च्यवनप्राश बहुत आसानी से आपको मिल जाता है। तो आइए हम जानते हैं च्यवनप्राश के फायदे के बारे में विस्तार से। तो चलिए अब जानते हैं च्यवनप्राश के गुण और उपयोग के बारे में, इसके फायदे के बारे में। तो च्यवनप्राश एक आयुर्वेदिक दवा है जो जड़ी बूटी को मिलाकर बनाई जाती है। च्यवनप्राश हमारे शारीरिक कमजोरी या निर्बलता को दूर करने के लिए हम च्यवनप्राश को यूज करते हैं। विशेषकर दोस्तों हम च्यवनप्राश के इस्तेमाल करते हैं तो इसका प्रभाव हमारे सातों धातुओं में हृदय पर होती है। इसका इस्तेमाल से हमारे शरीर में जो आपका यौन कमजोरी रहता है, यौन कमजोरियों में भी हम च्यवनप्राश का इस्तेमाल करते हैं तो अच्छा लाभ मिलता है। जैसे आपका रात शाम हो गया, खांसी की प्रॉब्लम हो गया, जिसका श्वास रोग रहता है तो श्वास रोग में भी आप च्यवनप्राश का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे रक्तपित्त, अल्पपित्त हो गया आपका, पांडु रोग, कमला, आपका उन्मंद हो गया, सारण शक्ति की कमी, स्नायु दुबला एवं हृदय रोग, धातु क्षीणता, जैसे आपका शुक्राणु का भी कमी है तो आप च्यवनप्राश का इस्तेमाल से आपको अच्छा लाभ मिलेगा। क्योंकि बहुत से आयुर्वेदिक दवाई को मिलाकर, पौष्टिक दवाई को मिलाकर च्यवनप्राश को बनाई जाती है। शुक्राणु दोष हो गया आपका, वीर्य दोष को मिटाकर उसका उसमें संतान उत्पन्न करने के योग बना देता है, शुक्राणु और ओज की वृद्धि करती है। और बात करें च्यवनप्राश को तो स्त्रियों के गर्भाशय और पुरुषों के वीर्य दोष को मिटाकर उनको संतान उत्पन्न करने के योग बनाता है, शुक्राणु और ओज की वृद्धि करता है। ये आपका एक रसायन है और ओजीकरण तथा बालवर्धक है। इसका इस्तेमाल से शारीरिक कमजोरी दूर होती है, थकावट, सुस्ती आपका। तो चलिए अब हम जानते हैं च्यवनप्राश के सेवन विधि के बारे में, मात्रा और अनुपम के बारे में। तो च्यवनप्राश सभी लोग च्यवनप्राश को इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे बच्चे, बुजुर्ग, बूढ़े लोगों के लिए च्यवनप्राश बुजुर्गों के लिए काफ़ी फायदेमंद च्यवनप्राश है, उन लोग च्यवनप्राश जरूर इस्तेमाल करें। इसका इस्तेमाल से आपको शारीरिक कमजोरी दूर होगी और थकावट महसूस नहीं होगा आपका।
के इस प्रकार आप इस्तेमाल कर सकते हैं। छः मास तक एक तोल तक सुबह शाम मधु मिलाकर या धरोसन दूध के साथ भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, या अपने डॉक्टर के भी सलाह से आप च्यवनप्राश का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे भी च्यवनप्राश को इस्तेमाल कर सकते हैं। खाने में बहुत आपको स्वादिष्ट है आपका च्यवनप्राश, तो आप लोग एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें और अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। तो हमारा वीडियो लास्ट होता है। अगर हमारा वीडियो आप लोगों को पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कीजिए।